मैं आपको महासागर के कुछ रहस्य के बारे में जानकारी दी थी। चलिए आज तंज़ानिया के लेक नाट्रन में चलते हैं। लेक नाट्रन का नाम शायद आप पहली बार सुन रहे होंगे। ये लेक ये कुछ खूबियों से भरा है जो दुनिया के और किसी भी लेक में नहीं है। अपने किस्म का ये लेक दुनिया में एक ही है। अफ्रीका में एक और लेक है जो कुछ हद तक इसके बराबर है, लेकिन इसके जैसा नहीं है, वो है बही लेक। चलिए पहले मैं इस लेक का एक भौगोलिक परिचय दे देता हूँ। ये लेक पूर्वी अफ्रीका के तंज़ानिया के अरूसा प्रांत में स्थित है। ये लेक नमक और कॉस्टिक से भरा है। ये लेक पूर्वी अफ्रीकान रिफ्ट के पूर्वी शाखा गगरी रिफ्ट में स्थित है। इस लेक के दक्षिण में फॉल्स काफ और जेलाई ज्वालामुखी स्थित है। ये लेक मुख्यतः मध्य केन्या में उत्पन्न केनावा निग्रियो नदी के पानी से पुष्ट है, जो मध्य केन्या में उत्पन्न होकर खनिज समृद्ध गर्म धारा के ऊपर से बहती हुई इस लेक में जा गिरती है। ये लेक लंबाई में सत्तावन किलोमीटर और चौड़ाई में बाईस किलोमीटर है। इस लेक की गंभीरता सिर्फ दस फीट है। इस लेक की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि इस लेक का पानी बहुत ही क्षारीय और नमकीन है। पानी की क्षारीयता सोडियम कार्बोनेट और अन्य खनिजों से आती है जो आसपास के पहाड़ों से झील में बहती हैं। यह जानवरों की त्वचा और आंखों को जला सकता है। natron lake का पानी का पी एच आमतौर पर दस दशमलव पाँच होता है और पानी का तापमान चालीस डिग्री सेल्सियस। लेकिन गर्मी के मौसम में जब पानी सूख जाता है तब पानी का पी एच बारह और तापमान साठ डिग्री सेल्सियस पर पहुंच जाता है। इस लेक की एक और बड़ी खूबी ये है कि इस लेक का पानी बाहर नहीं निकल पाता। गर्मी में इसका पानी सूख जाता है, जिसके कारण इसमें नमक और खार जमते जमते एक दिन ये भी डेड सी की तरह बेजान हो जाएगा। आत्महत्या के इच्छा व्यतीत इसके पानी में कोई तैरता नहीं। ये लेक रामसर वेटलैंड प्रोजेक्ट के लिस्ट में है, जो यूनेस्को के जला भूमि संरक्षण शाखा है। इस लेक के उत्तरी प्रांत में कुछ मीठे पानी की झील है। अब मैं आता हूँ इस लेक की उस खूबी पर जिसके लिए यह लेक दुनिया भर में मशहूर है। वो है कि इस लेक के पानी में जो भी कोई प्राणी मरता है वो मॉमी बन जाता है। ऐसा कहा वह है कि मिस्र के मॉमी बनाने के काम में इस लेक का पानी इस्तेमाल किया जाता था।
सूखे के मौसम में जब लेक का पानी सूख जाता है तब इसमें से बहुत सारी मॉमी पाया जाता है। यहाँ तक कि एक बार फिंच पक्षियों का एक झुंड मिला था और ये सब मॉमी इतना परफेक्ट होता है कि देखने से लगता है कि अभी भी जिंदा है। इस लेक के आसपास में कोई जनजाति नहीं रहता, लेकिन थोड़ी बहुत खेती बाड़ी होता है। इस लेक का पानी इतना स्वच्छ है कि इसमें आईने की तरह साफ तस्वीर नजर आता है, जिससे कोई पक्षियों भ्रम से इसमें आकर डूब मरती है। एक बार एक हेलीकॉप्टर इसी भ्रम का शिकार हुआ था। इस लेक का एक और विशेषता ये है कि ये लेसर फ्लेमिंगो पक्षियों का प्रजनन क्षेत्र है। हर साल कम से कम पच्चीस लाख लेसर फ्लेमिंगो पक्षी प्रजनन के लिए यहाँ आते हैं। असल में दुनिया भर के पचहत्तर प्रतिशत लेसर फ्लेमिंगो पक्षियों का प्रजनन क्षेत्र है। ये लेक दुनिया भर के फ्लेमिंगो पक्षियों का एक ही प्रजनन क्षेत्र के रूप में प्रसिद्ध है। गर्मी के दिनों में जब लेक का पानी सूख जाता है तब लेक के बीच बीच में कोई द्वीप निकल आते हैं जो फ्लेमिंगो पक्षियों को बाहरी आक्रमण से रक्षा करती है। हाल ही में कोई डेवलपमेंट प्रोजेक्ट के कारण फ्लेमिंगो पक्षियों का यह प्रजनन क्षेत्र विपन्न होता जा रहा है। हालांकि कुछ अफ्रीकन संगठन, वातावरण संरक्षक, पक्षी संरक्षक संगठन ने इसके खिलाफ जनमत बनाने में लगे हैं। दोस्तों, आज यहीं पर समाप्त करता हूं और बहुत सारी जानकारी लेकर मैं अगले वीडियो में हाजिर हूंगा। उम्मीद करता हूं यह वीडियो आपको पसंद हुआ होगा। एक बात और, अगर आपकी पसंद की कोई टॉपिक हो जिसके बारे आप जानना चाहते हैं तो ज़रूर comment box में लिखें, मैं उस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब और शेयर करें। एक लाइक देने मत भूलिए। अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक लिए अलविदा। स्वस्थ रहिए, सुस्थ रहिए। नमस्ते।